हलो फ्रेंड्स वेलकम डू माई लाइफ इसक्रेड अगर आप मेरे चैनल पहली वारा हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें उसके बगल में बेल आइकन हैं सुदाना बेलकुल ना भूलें ताकि आपको मिल पाए हमारे चैनल की सारी अपडेट सबसे पहले तो मैं लेकर आगे आप लोगे बहुत इंफॉर्मेटी वीडियो जो कि लाइक बेट्समें पर खासकर अगर आप एक बीगिनर बेट्समें नहीं तो आपके लिए यही वीडियो होने वाला क्योंकि इसमें आपको बताऊंगा कि आप फास्ट बॉलर के अंगेश्ट कैसे प्रॉपर खेल पाए खेल बाएं ये वी मैं आपको एस वीडियो में बताऊंगा तो अगरा आप भी नहीं खेल पाते हैं फास्ट बॉलर को अच्छे से प्र्यवर्पर तो आपको यह वीडियो देखना चाहिए आप अगर इस वीडियो को देखलेंगे तो आप इस लिए फास्ट बॉल्लू को नहीं करते हो लेकिन आप लोग मेंटली बहुत बड़ी गलती करते हो जो कि यह फास्ट वालर के खिलाफ डर जाना आप लोग उनके पेश जो है 135 से 140 जो एवरेज फेकते हैं उससे आप लोग डर जाते हो और जहां पर आप डरते हो वहीं पर आपका जो टैलेंट होता है जित आपका जो टैलेंट होगा जितना परफॉंट करने की छमता होगी जतनी स्कील होगी जतनी टैक्निक आपकी होगी अच्छी वह सब तफ निखर के बाहर आएगा तो यह तो मैंने आपको कुछ बता ही mentally changes अगर आप इस mentally changes को कर लेंगे तो आपको क्या फैदा होगा वो भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ तो अगर आप इसे कर लेंगे तो इससे होगा कि आपका जो body है वो ball के तरफ easily जाने लगेगा पहले ऐसा नहीं होता होगा लेकिन अब अगर आप कर लेंगे इस changes को तो आपका जो body है वो ball के तरफ easily जाने लगेगा और आप easily defense या shot easily मार लेंगे और इसी तरीके से आप run भी score करने लगेंगे और अब मैं आपको बता होगा कि आप physically क्या change करकर run score कर सकते हैं तो मैं आपको बोलना चाहूँ कि आप जब भी fast ball को face करें तो आप लगातार एक ही इससे होगा कि fast baller एक line length पर ball नहीं डाल पाएगा नहीं तो fast baller लगातर yorker डाल पाएगा और आपका wicket ले सकता तो इसलिए हिलते दूलते रहे तो उससे होगा कि यानि तो full length ball वो बन जाएगा नहीं तो यह yorker को आप full toss बना कर भी convert कर सकते तो इसलिए बुलना चाहूँ जब fast baller balling के लिए run up लेना start करे तो आपको उसी समय से उसके wrist पर ध्यान देना चाहिए और उसका wrist position कैसा है वो off cutter डाल रहा है या कौन सा wrist position वो लेकर डौड रहा है वो आपको फोकस करना है उसी समय से concentrate करना है जब तक कि वो deliver ना कर दे और जब वो deliver करने वाला है तो उसमे आप जल पाए या defense कर पाए तो अगर आप इस सब को अपने batting में implement करेंगे तो आप इसली fast baller को easily खेल पाएंगे और इसली आप उनके against score कर पाएंगे runs अब को यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को कर दे like और अगर कुछ भी query डा गई हो इस वीडियो से समाप्त होती है एक लाश stay home stay safe तब तक के लिए बैबाई दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय वारत